जी हाँ दोस्तों, सिद्धू मूसेवाले जी की हत्या के डेढ़ साल बाद सिद्धू के पिता Balkaur Singh जी ने आखिरकार सिद्धू मूसेवाले जी के हत्यारे को, कातिल को ढूंढ कर निकाल डाला है। और सिर्फ इतना ही नहीं, आपको बता दें सिद्धू मूसेवाला जी का हत्या में शामिल Sachin Bishnoi के बयान के बाद सिद्धू के पिता ने जो है काफी कुछ खुलासा किया है, जिस पर Lawrence Bishnoi एक बार फिर से भड़क गया और उसने फोन करवा कर ये कहा कि मेरे भांजे को छोड़ दे, उसके बारे में बोलना बंद कर दे, नहीं तो तेरा वो हश्र होगा जो तूने सोचा भी नहीं होगा। उसके बाद सिद्धू के पिता का एक और बयान सामने आया जिसमें उन्होंने लॉरेंस को चेतावनी दे डाला है। ठीक उसी अंदाज में चेतावनी दी है सिद्धू के पिता ने, जिस अंदाज में Lawrence Bishnoi की तरफ से सिद्धू के पिता के पास फोन कॉल भरी धमकी आई। एक एक अपडेट हम आपको देने जा रहे हैं इस लेटेस्ट अपडेट में। साथ ही ये भी बताएंगे कि Sachin Bishnoi ने और क्या-क्या खुलासे किए हैं अपने मामा लॉरेंस के प्रति। हाल ही में Sachin Bishnoi ने, जो कि लॉरेंस का भांजा है, उसने साफ तौर पे पुलिस रिमांड में जो है परसों ऐसे ऐसे राज से पर्दा उठाया है जिससे Lawrence Bishnoi की रूह कांप उठी है। उसने सोचा भी नहीं था कि ऐसे ऐसे खुलासे जो है मेरा खुद का भांजा करेगा, लेकिन उसे करना पड़ा। आपको बता दें सिद्धू मूसेवाला जी की हत्या को जो है विक्की मिड्डू खेड़ा के हत्या से जोड़ा जा रहा था कि विक्की मिड्डू खेड़ा के हत्या, अ, को, की हत्या हुई थी, उसके बाद ही हमने बदला लेने के लिए सिद्धू की हत्या की, लेकिन ऐसा नहीं है। लॉरेंस के भांजे ने पूछताछ में, रिमांड में ये सच्चाई कबूल की है कि कबड्डी जो है हो रही थी बम्बिया गैंग के द्वारा और उसमें जाने से रोक रहा था फोन के जरिए Lawrence Bishnoi. 2021 की बात है ये, लेकिन लॉरेंस की बात ना मानकर sidhu moosewala जी जैसा कि अपने डिसीजन के लिए जाने जाते थे, और एक बार फिर से 2021 में कबड्डी जो भमिया गैंग के द्वारा की गई थी उसमें जाने के लिए sidhu moosewala जी ने उसी बेबाकी से अपना डिसीजन लिया, निडरता के साथ डिसीजन लिया और उन्होंने साफ तौर पे जब लॉरेंस का फोन आया जाने से मना किया गया sidhu moosewala जी को और वहां परफॉर्म करने से भी मना किया गया, तो sidhu moosewala जी ने साफ तौर पे कहा कि जो उखाड़ना उखाड़ ले, मैं नहीं डरता, मैं तो जाऊंगा। और sidhu moosewala जी वहां गए। sidhu moosewala जी बात नहीं मानी Lawrence Bishnoi की, जिस वजह से उनकी हत्या कर दी गई। रंजिश स्टार्ट हो गई, 2021 से ही उनकी हत्या की प्लानिंग शुरू कर दी गई थी और सिद्धू के पिता हत्या वाले दिन से ही कई हत्यारों के नाम भी ले रहे थे। यहाँ तक कि पंजाबी, अ, पंजाब में कई ऐसे गायक हैं जो sidhu moosewala जी के हत्याकांड में शामिल हैं, उनका भी नाम जो है दर्ज कराया था सिद्धू के पिता ने, जिसमें अफशा-, अफसाना खान हुई, बब्बू मान हुए और भी कई सारे सिंगर हैं जो कि पूछताछ के लिए बुलाया गया था, लेकिन उनके प्रति कोई सबूत नहीं मिला है अब तक। और साथ ही सिद्धू के पिता ने और भी 10 सिंगरों के नाम लिए थे और अभी भी ले रहे हैं अपने speech में, लेकिन सरकार के हाथ अब जाकर सबूत लगे हैं, जबकि सिद्धू के पिता ने तो हत्या के अगले दिन ही सारे सबूत दे दिए थे और चीख चीख कर कह रहे थे। लेकिन sidhu moosewala जी की हत्या से जुड़ी एक एक डिटेल जुटाने में जो है पंजाब सरकार ने देरी की। डेढ़ साल से ऊपर हो गया है सिद्धू मूसेवाला जी की हत्या के, लेकिन अब तक इंसाफ नहीं मिला है। अभी तक हत्यारे पकड़े ही जा रहे हैं, सिर्फ पूछताछ की जा रही है सिर्फ। ये सब हम नहीं बल्कि सिद्धू के पिता का कहना है। ये सारी बातें वो बिल्कुल भी सेटिस्फाई नहीं है, संतुष्ट नहीं है पंजाब सरकार से। वो साफ तौर पे कह रहे हैं कि पंजाब के नौजवानों की हालत दिन प्रतिदिन बदतर होती जा रही है। अगर पंजाब सरकार इस तरह से चुप्पी साधी रही और गैंगस्टरों का साथ देती रही तो आने वाला वक्त बहुत ज़्यादा खतरनाक हो सकता है। सिद्धू के पिता Sachin Bishnoi के बयान से काफ़ी ज़्यादा जो है नाराज हैं। वो पहले भी कह चुके थे कि मेरे बेटे को मारने की साजिश जो थी 2021 से की जा रही थी और जो है नाम भी लिया था उन्होंने, लेकिन सरकार उनकी बात को नहीं मान रही थी, ना सुनवाई हो रही थी उनकी। और सिद्धू के पिता का आज भी यही कहना है कि सरकार सिर्फ टाइम पास कर रही है, कुछ नहीं करने वाली है, हमें ही कुछ करना होगा। इस तरह की तमाम बातें जो है सिद्धू के पिता balkaur singh जी का कहना है। वेल, sidhu moosewala जी की हत्या को लेकर और उन्हें जस्टिस ना मिलने को लेकर, जो कि डेढ़ साल से ऊपर होने को जा रहा है, इसे लेकर आपकी क्या राय है, जरूर अपनी राय खुलकर कमेंट सेक्शन में व्यक्त कीजिएगा। साथ ही Sachin Bishnoi के बयान को लेकर आप क्या कहना चाहेंगे, जो भी आपकी राय है जरूर कमेंट करें और साथ ही hashtag justice for sidhu moosewala अवश्य लिखिएगा कमेंट सेक्शन में दोस्तों। धन्यवाद।